हाय एवरीवन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे welcome है। आज की इस इंपॉर्टेंट क्लास में हम बात करने वाले हैं ugc NET Urdu से रिलेटेड कुछ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। ये सभी क्वेश्चन आपके रियल एग्जाम में बहुत ही हेल्प कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन करना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे Telegram channel का लिंक मिल जाएगा, वहां से सीधे आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं और अपने एग्जाम की एक अच्छी प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इंपॉर्टेंट क्लास। आज की इस क्लास का हमारा पहला क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज़मानी एतबार से सही तरतीब की निशानदेही कीजिए। क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ज़मानी एतबार से सही तरतीब की निशानदेही कीजिए। देखिए पहला ऑप्शन आपके पास में है, इसी तरह से दूसरा ऑप्शन भी है, तीसरा है और चौथा है। चारों ऑप्शन को आपको रीड करना है, फिर आप मुझे बताएंगे इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। क्वेश्चन को जब भी आप रीड करें बहुत ही केयरफुली आप रीड करें, एहतियात के साथ में, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करें। I hope सब लोगों ने क्वेश्चन को अच्छे से रीड कर लिया होगा और इस सवाल के सही जवाब तक आपकी रिसाई भी हो चुकी होगी। अब मैं आपको बता देता हूं इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, यानी इनमें से कौन सी तरतीब है जो कि दुरुस्त है। तो नोट कर लीजिएगा, यानी पहली जो तरतीब है ये दुरुस्त है, यानी सबसे पहले निज़ामी बेदरी, उसके बाद में मुल्ला वजही, उसके बाद में मीर हसन और उसके बाद में पंडित दयाशंकर नसीम। इन्हें आप ज़रूर याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। निज़ामी बेदरी की डेट के बारे में बहुत ज़्यादा क्लियरिटी नहीं है। मुल्ला वजही की आप नोट कर लीजिएगा, मुल्ला वजही की तकरीबन पैदाइश हुई है पंद्रह सौ छियासठ ईस्वी में आपकी लगभग पैदाइश हुई है और सोलह सौ उनसठ ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है, मोटे तौर पे आप याद रखिएगा। अब हम बात कर लेते हैं मीर हसन के बारे में। मीर हसन की पैदाइश हुई है सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में, याद रखिएगा, और सत्रह सौ छियासी ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है। अब हम बात कर लेते हैं पंडित दयाशंकर नसीम के बारे में। तो आपकी पैदाइश हुई अठारह सौ ग्यारह ईस्वी में और आपका इंतकाल हुआ है अठारह सौ पैंतालीस ईस्वी में, कहीं कहीं आपको अठारह सौ तैंतालीस भी मिलेगा। ये रशीद हसन खां के मुताबिक है, तो इसमें बहुत ज़्यादा आप परेशान नहीं होंगे। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको क्लियर हो चुकी होंगी I think आपको। मुल्ला वजी की कौन सी मसनवी है याद रखेंगे, सबरस, सॉरी कुतुब मुश्तरी सबरस तो आपकी जो है दास्तान है। निज़ामी बेदरी कदम राव पदम राव है, मीर हसन की सहरुल बयान है और दयाशंकर नसीम की गुलजार नसीम है। यानी ये सभी जो है मसनवी निगार हैं। चलिए हम बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन की, सही जोड़ के निशानदेही कीजिएगा। पहला ऑप्शन देखिए आपके पास में तौबतुन नसूह है और उनके सामने मुंशी प्रेमचंद है, फिरदौस बरी अब्दुल हलीम शरर, गौदान कुर्रतुल हैदर, आग का दरिया डिप्टी नज़ीर अहमद। तो आप मुझे बता दीजिएगा इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। आसान क्वेश्चन है ये है। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा दूसरा, यानी फिरदौस बरी जो है अब्दुल हलीम शरर का नॉवेल है। बहुत ही आसान क्वेश्चन था।
अब ज़रा मुझे बताइएगा तौबतुन नसूह किसका नावल है, गौदान किसका नावल है और साथ ही साथ में आग का दरिया किसका नावल है। तो इन्हें भी आप नोट कर लीजिएगा। तौबतुन नसूह जो है ये डिप्टी नज़ीर अहमद का नावल है, इसे नोट कर लीजिएगा। गौदान जो है मुंशी प्रेमचंद का नावल है और आग का दरिया कुर्रतुल हैदर का नावल है। अब यहाँ पे आप सब मुझे एक चीज़ बताएंगे, क्योंकि देखिए एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से बनते ही बनते हैं। जितनी भी शख्सियात उर्दू की हैं उनकी पैदाइश आपको मालूम हो और साथ साथ इंतकाल कब हुआ, ये भी चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। तो मुझे आप बता दीजिएगा मुंशी प्रेमचंद की पैदाइश कब और कहाँ, पैदाइश कब हुई और इंतकाल कब हुआ है। अब्दुल हलीम शरर की पैदाइश कब हुई और इंतकाल कब हुआ है। कुर्रतुल हैदर के बारे में इसी तरह से और इसी तरह से डिप्टी नज़ीर अहमद के बारे में जल्दी से सब लोग बताएंगे, क्योंकि ये पूरा एक क्वेश्चन बन सकता है कि आपसे एग्जाम में यही चारों शख्सियात के नाम दिए जा सकते हैं, पूछा जा सकता है कि इनकी ज़मानी तरतीब के एतबार से जो है सही ज़ुमरे के निशानदेही कीजिए। चलिए तो सबसे पहले नोट कर लीजिएगा मुंशी प्रेमचंद के बारे में। आपकी पैदाइश हुई है 1880 ईस्वी में आपकी पैदाइश हुई है और 1936 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब इसके बाद नोट कर लेंगे अब्दुल हलीम शरर। अब्दुल हलीम शरर की पैदाइश हुई 1860 ईस्वी में और 1926 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है, याद रखिएगा। कुर्रतुल हैदर की पैदाइश हुई 1927 ईस्वी में आपकी पैदाइश है और 2007 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है, याद रखिएगा। नज़ीर अहमद, नज़ीर अहमद के बारे में बात कर लेते हैं तो आपकी पैदाइश हुई 1830 ईस्वी में और 1913 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है। तो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट ज़रूर आप याद रखिएगा। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। दुरुस्त जोड़ की निशानदेही कीजिए। पहला ऑप्शन आपके पास में नई तनकीद और सामने है जमील जालबी, अक्स और आईने मोहम्मद हसन, अदबी तनकीद मजनू गोरखपुरी, अफसाना और उसकी गायत एहतशाम हुसैन। आप मुझे बताएंगे इनमें से कौन सी तरतीब है, कौन सा जोड़ा है जो कि दुरुस्त है। I hope सब लोगों ने क्वेश्चन का आंसर कर लिया होगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा पहला, यानी नई तनकीद जो है जमील जालबी की तसनीफ़ है। तो फिर आप मुझे बताएंगे अक्स और आईने के मुसन्निफ़ कौन है, अदबी तनकीद के मुसन्निफ़ कौन है और इसी के साथ साथ में अफसाना और उसकी गायत के मुसन्निफ़ कौन है। इन तीनों ही किताबों के मुसन्निफ़ीन के नाम जल्दी से आप मुझे बता दीजिएगा। तो पहले आप नोट कर लीजिएगा अक्स और आईने के मुसन्निफ़ हैं एहतशाम हुसैन। मार्क कर लीजिएगा अक्स और आईने के मुसन्निफ़ कौन है, एहतशाम हुसैन। अब आप फिर नोट करेंगे अदबी तनकीद। अदबी तनकीद किसकी किताब है, मोहम्मद हसन की। अफसाना और उसकी गायत किसकी किताब है, इसे भी नोट कर लीजिएगा, मजनू गोरखपुरी की। तो I think आपको चारों चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मुसन्निफ़ीन के हिसाब से सही जोड़ की निशानदेही कीजिए। पहला ऑप्शन आपके पास में इसमें चौथाई है और सामने एक चादर मैली सी, राजेंद्र सिंह बेदी खुदा की बस्ती, शौकत सिद्दीकी टेढ़ी लकीर, इंतज़ार हुसैन बस्ती। तो आप मुझे बता दीजिएगा इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा चौथा, यानी इंतज़ार हुसैन का नॉवल है बस्ती, यानी बस्ती किसका नॉवल है? इंतज़ार हुसैन का। तो फिर एक चादर मैली सी किसका नॉवल है? नोट कर लीजिए, राजेंद्र सिंह बेदी का। खुदा की बस्ती किसका नॉवल है? शौकत सिद्दीकी। और टेढ़ी लकीर किसका नॉवल है? इसमें चौथे का। याद रखिएगा, खुदा की बस्ती शौकत सिद्दीकी का है और बस्ती जो है इंतज़ार हुसैन का है। अब यहाँ पे से भी क्वेश्चन हम आपसे करेंगे, इसमें चौथे की पैदाइश कब और कहाँ कब हुई है और इंतकाल कब हुआ है। इसी के साथ साथ में राजेंद्र सिंह बेदी की बताइएगा, शौकत सिद्दीकी की बताइएगा और इंतज़ार हुसैन का भी आप मुझे बताएंगे। तो सबसे पहले आप नोट कर लीजिएगा, इस्मत चुग़ताई की पैदाइश हुई 1915 ईस्वी में आपकी पैदाइश हुई है और 1991 में उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है। अब हम बात कर लेते हैं राजेंद्र सिंह बेदी के बारे में। तो आपकी पैदाइश हुई 1915 ईस्वी में, लेकिन आपका इंतकाल हुआ है उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में। धीरे धीरे आपको सारे फैक्ट याद हो जाएंगे। चलिए अब आप नोट कर लीजिएगा शौकत सिद्दीकी। शौकत सिद्दीकी की पैदाइश हुई 1923 ईस्वी में आपकी पैदाइश हुई है और 2006 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है। अब जहां तक सवाल इंतज़ार हुसैन का, तो इंतज़ार हुसैन की पैदाइश भी आप नोट कर लीजिएगा 1923 ईस्वी में इंतज़ार हुसैन की भी पैदाइश हुई है, लेकिन 2016 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है, याद रखिए। तो देखिए कुछ चीज़ें आपको कॉमन नज़र आ रही होगी। कॉमन क्या है? उन 1915, 1915 ये दोनों की पैदाइश क्या है? सेम डेट है। यहाँ भी 1923, उन्नीस, ये भी इन दोनों की क्या है? सेम है। तो इनको रिलेट कर सकते हैं आपस में एक दूसरे के साथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहा है। दर्ज ज़ैल मुहक्किकीन की ज़मानी तरतीब कौन सी सही है? दर्ज ज़ैल मुहक्किकीन की ज़मानी तरतीब कौन सी दुरुस्त है? जल्दी से इस क्वेश्चन का मुझे आप सब जवाब बताएंगे। चारों ही तरतीब को रीड कर लीजिए, अच्छे से पढ़ लीजिए, फिर आप मुझे बताएं इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। I hope सब लोगों ने इस क्वेश्चन को अच्छे से रीड कर लिया होगा और सही जवाब तक आपकी रिसाई भी हो चुकी होगी। अब मैं आपको बता देता हूँ इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा फोर्थ, यानी जो चौथा ऑप्शन है, चौथी जो तरतीब है, ये तरतीब सही है। यानी सबसे पहले मौलवी अब्दुल हक, उसके बाद में काजी अब्दुल वदूद, उसके बाद में रशीद हसन खां, उसके बाद में जमील जालवी। तो ज़रा इनकी पैदाइश और वफ़ात के बारे में भी हम बात कर लेते हैं। तो मौलवी अब्दुल हक की पैदाइश हुई है 1870 ईस्वी में पैदाइश हुई है आपका और 1961 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है, याद रखिए। काजी अब्दुल वदूद की पैदाइश हुई 1896 ईस्वी में, नोट कीजिएगा 1896 में, और 1984 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है, इसमें ध्यान रखेंगे। चलिए अब हम बात कर लेते हैं रशीद हसन खां के बारे में। तो रशीद हसन खां की पैदाइश कब हुई है, नोट कीजिएगा 1925 ईस्वी में आपकी पैदाइश हुई है और 2006 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है। अब अब नोट कर लीजिएगा जमील जालवी के बारे में। तो आपकी पैदाइश हुई 1929 ईस्वी में और आपका इंतकाल हुआ है 2019 ईस्वी में।
तो इस लिहाज से सही तरतीब कौन सी हो जाएगी? चौथी हो जाएगी। I think आपको सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। हाँ संभल जा आपकी ज़ोहरा अहले दिल के आब हैं, कितने तूफ़ान तेरी कश्ती के लिए बेताब हैं। इस शेर पर जोश मलिहाबादी की कौन सी नज्म ख़त्म होती है? पहला ऑप्शन आपके पास में जंगल की शहजादी है, दूसरा किसान है, तीसरा शिकस्त से जिंदा का ख्वाब है और चौथा ऑप्शन अलबेली सुबह है। तो आप मुझे बता दीजिएगा इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा दूसरा, यानी किसान। ये चारों ही नज़में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए मुझे आप बता दीजिएगा जोश मलिहाबादी का नाम क्या है, आपकी पैदाइश कब हुई है और आपका इंतकाल कब हुआ, इसे भी आप मुझे बता दीजिएगा। साथ ही साथ में जोश मलिहाबादी के पहले शेरी मजमुए का नाम क्या है और इसी के साथ साथ में जोश मलिहाबादी की खुद नवीस सवान हयात का नाम क्या है। और लास्ट क्वेश्चन आपसे करेंगे, जोश मलिहाबादी की खुद नवीस सवान हयात कितने अबवाब पर मुश्तमिल है। तो आपके पहले सवाल का जवाब हो जाएगा जो मैंने पूछा आपसे, क्या जवाब हो जाएगा आपका? शब्बीर हसन खां। आपका नाम क्या है? शब्बीर हसन खां, इसे आप नोट कर लीजिएगा। आपकी पैदाइश हुई है, इसे भी नोट कीजिएगा, अठारह सौ छियानवे ईस्वी मलिहाबाद लखनऊ में आपकी पैदाइश हुई है। और आपका इंतकाल कब हुआ इसे भी आप नोट कर लीजिएगा, उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में इस्लामाबाद में आपका इंतकाल हुआ है। चलिए अब आप नोट कर लीजिएगा आपके पहले शेरी मजमुए का नाम क्या है, तो नोट कीजिएगा रूह अदब जो है आपका पहला शेरी मजमुआ है। आपकी खुदनवीस का नाम क्या है? यादों की बारात, इसे भी नोट कर लीजिएगा। अब एक लास्ट क्वेश्चन मैंने आपसे किया है कि यादों की बारात जो ये खुदनवीस सवान हयात है कितने अबवाब पर मुश्तमिल है, तो नोट कर लीजिएगा इसमें पांच बाब हैं, पांच अबवाब पर मुश्तमिल ये किताब है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। मसनवियों के एतबार से सही जोड़ की निशानदेही कीजिए। मसनवियों के एतबार से सही जोड़ की निशानदेही कीजिए। पहला ऑप्शन आपके पास है फूलबन दयाशंकर नसीम, सहरुल बयान इब्न निशाती, गुलजार नसीम मीर हसन, कुतुब मुश्तरी मुल्ला वजही। तो आप मुझे बता दीजिएगा इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। आसान क्वेश्चन पीछे हमने डिस्कस भी कर दिया है। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा फोर्थ, यानी कुतुब मुश्तरी मुल्ला वजही की मसनवी है। बाकी सारी चीज़ हम आपको बता चुके हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, जेल में दो जुमरे सही हैं, जेल में दो जुमरे सही हैं, सही जुमरे की निशानदेही कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन जो यूजीसी नेट के नए एग्जाम हो रहे हैं उनमें एग्जाम में आपसे पूछे जा रहे हैं। चलिए पहले ऑप्शन को रीड कर लीजिए, दूसरे को, तीसरे को और चौथे को, फिर आप देखिए इनमें से कौन कौन से जुमरे हैं जो कि दुरुस्त हैं। I think सब लोगों ने आंसर कर लिया होगा। तो अब मैं आपको बता देता हूं इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा तीसरा, यानी आपका अलिफ और जीम। इसका मतलब ये जुमरा और साथ साथ में ये जुमरा, ये दोनों दुरुस्त है। कैसे दुरुस्त है इसे भी हम जस्टिफाई करेंगे। देखिए पहले ऑप्शन में दिया है आपको दानो दाम, ग्रहण है, कोख जली है, अपने दुख मुझे दो। याद रखिएगा ये सभी जो है राजेंद्र सिंह बेदी के अफसानी मजमुओं के नाम है, इसे आप क्लियर कर लेंगे। और साथ ही साथ में ये आपके अफसाने हैं।
तीसरे ऑप्शन के बारे में बात कर लेते हैं। सितारों से आगे शीशे के घर, पतझड़ की आवाज़, रोशनी की रफ्तार, ये जो है कुर्रतुलैन हैदर के अफसानी मजमू के नाम है, इसे भी आप याद रखिएगा। तो इस लिहाज से ये दूसरे दुरुस्त हैं। दूसरा क्यों नहीं सही है? रोशनी की रफ्तार जो है कुर्रतुल हैदर का है। एक चादर मैली से ये देखिए नॉवल है, किसका नॉवल है? राजेंद्र सिंह बेदी का। शिकस्त किसका नॉवल है मुझे आप बता दीजिएगा, इस क्वेश्चन का जवाब आप मुझे बताएंगे। अपने दुख मुझे दे दो, ये आपको देखिए पहला ऑप्शन में दिया, इसका मतलब ये बेदी का है। चौथे ऑप्शन की बात कर लें, अपने दुख मुझे, यहाँ अगेन है। गंजे फरिश्ते, आप मुझे बताएंगे इसका जवाब, गंजे फरिश्ते क्या है और उसके मुसन्निफ कौन है। साथ साथ में दिल किसी का दोस्त नहीं, इसके मुसन्निफ कौन? आग का दरिया कुर्रतुल हैदर का नॉवल है। चलिए शिकस्त जो है ये कृष्ण चंद्र का पहला नॉवल है, नोट कर लीजिएगा। गंजे फरिश्ते खाकों का मजमुआ है, किसके खाकों का? सादत हसन मंटू के। दिल किसी का दोस्त नहीं अफसानी मजमुआ है कृष्ण चंद्र का। चलिए अब हम बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। प्रेमचंद के नॉवलों की ज़मानी एतबार से सही तरतीब क्या है? चारों तरतीब आप रीड कर लीजिए, फिर आप मुझे बताएं इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। I hope सब लोगों ने इस क्वेश्चन को अच्छे से रीड कर लिया होगा और सही जवाब तक आपकी रिसाई हो चुकी होगी। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा फोर्थ, यानी पहले असरार माबिद, उसके बाद में बेवा, उसके बाद में मैदान अमल और उसके बाद में गोदान। आप सबको मालूम होगा, कई बार हमने क्लास में बताया भी है कि असरार माबिद मुंशी प्रेमचंद का पहला नॉवल, जो कि नामुकम्मल नॉवल है। तो हम बात कर लेते हैं इनके सन के बारे में। इनका सन भी आप नोट कर लीजिएगा क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। उन्नीस सौ तीन, 1903 इसका है। बेवा जो है 1927, याद रखेंगे 1927। मैदान अमल 1932, नोट कीजिएगा, और गोदान 1936, 1936। चलिए अब हम बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन की। छोड़ूंगी न मैं हिंद की तारीख फ़िज़ा को, जब तक न उठें ख्वाब से मर्दान गिरा ख्वाब। खावर की उम्मीदों का यही खाक है मरकज़, इकबाल के अश्कों से यही खाक है सैराब। चश्मे महव परवीन है इसी खाक से रोशन, ये खाक की जिसका खज़फ़ रेज़ा दुर्रे नाब। ये अशार इकबाल की किस नज़्म से माखूज़ है? पहला ऑप्शन आपके पास में लेनिन खुदा के हुजूर में, शुआए उम्मीद हैं, ज़ौक़ व शौक़ हैं, लाल सहराई हैं। तो आप मुझे बता दीजिएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा दूसरा, यानी शुआए उम्मीद से ये अशार माखूज़ हैं। चलिए अब आप मुझे बता दीजिएगा इकबाल की पैदाइश कब हुई है और साथ साथ में आपका इंतकाल कब और कहाँ हुआ है। तो नोट कर लीजिएगा, 1870 ईस्वी में सियालकोट में आपकी पैदाइश हुई है और 1938 ईस्वी में लाहौर में आपका इंतकाल हुआ है। आपके शेरी मजमुआ में बांगे दरा, बाले जिब्रील, ज़रब कलीम और अरमग़ान हिजाज़ शामिल हैं, इन्हें आप ज़रूर याद रखिएगा।
चलिए क्वेश्चन का आप मुझे जवाब बता दीजिएगा। मुझे ये बताएंगे अल्लामा इकबाल के वालिद का नाम क्या है? अल्लामा इकबाल के वालिद का नाम है शेख नूर मोहम्मद। क्या नाम बताया हमने? शेख नूर मोहम्मद, आप याद रखिएगा। अल्लामा इकबाल के वालिद का नाम है शेख नूर मोहम्मद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने देखिए, अदब का पहला और आखिरी मकसद मसरत बहम पहुंचाना है, ये कौल किस मगरबी नक्कात का है? किस मगरबी नक्कात का है? पहला ऑप्शन आपके मैथ्यू आर्नल्ड है, अरस्तु है, टी एस एलियट है, लॉन जैनस। तो आप मुझे बता दीजिएगा इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ, यानी लॉन जैनस इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, ज़ैल में दो जुमरे सही हैं, सही जुमरे के निशानदही कीजिए। ज़ैल में दो जुमरे सही हैं, सही जुमरे के निशानदही कीजिए। तो जल्दी से मुझे बता दीजिए इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा दूसरा, यानी जो हमारा पहला जुमरा है ये भी दुरुस्त है और तीसरा ये भी दुरुस्त है। देखिए ज़ाफ़रान, सितारा, अंबर, दिल आराम, काफूर, सलीम, ये जो हैं, ये जो हैं यानी ये और ये, ये ड्रामा अनारकली के किरदार हैं। किस ड्रामे के किरदार हैं? ड्रामा अनारकली के ये कैरेक्टर हैं। ड्रामा अनारकली के मुसन्निफ़ कौन है? इम्तियाज़ अली ताज। इम्तियाज़ अली ताज की पैदाइश हुई है उन्नीस सौ ईस्वी में और उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है, यानी आपको कत्ल किया गया था। ड्रामा अनारकली कितने अबवाब पर मुश्तमिल है? तो याद रखिएगा ये तीन अबवाब पर मुश्तमिल ड्रामा है और इसमें कितने मनाजिर हैं? तेरह मनाजिर हैं, इसे भी आप याद रखिएगा। चलिए अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। दर्ज में से मुश्ताक अहमद यूसुफी के इंशाइया के निशानदही कीजिए। पहला ऑप्शन आपके पास में चीनी शायर है, दूसरा है जुनून लतीफ़ा, तीसरा शामत आमाल और चौथा है वकील साहब। तो आप मुझे बता दीजिएगा इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा दूसरा, यानी जुनून लतीफ़ा जो है मुश्ताक अहमद यूसुफी का इंशाइया है। तो फिर चीनी शायर किसका इंशाइया है, शामत आमाल किसका है और इसी के साथ साथ वकील साहब। इन तीनों के जवाब आप मुझे जल्दी से बताइए, जल्दी से आंसर कर दीजिए। तब तक आप नोट कर लीजिएगा मुश्ताक अहमद यूसुफी की पैदाइश कब हुई है, तो नोट कर लीजिएगा उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में टोंक राजस्थान में और दो हज़ार अठारह ईस्वी में कराची में आपका इंतकाल हुआ है। तो चीनी शायर जो है कन्हैया लाल कपूर, कन्हैया लाल कपूर का इंशाइया है। शामत आमाल अहमद जमाल पाशा का इंशाइया है, वकील साहब रशीद अहमद सिद्दीकी का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, कुली कुतुब शाह के दरबार से मलिकुश शुअरा का एजाज़ किसे मिला था? पहला ऑप्शन आपके पास है मुकीमी है, दूसरा नुसरती है, तीसरा वजही और चौथा इब्ने निशाती है। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा तीसरा, यानी मुल्ला वजही। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, नज्म शुआए उम्मीद इकबाल के किस शेरी मजमुए में शामिल है? देखिए ऑप्शन आपके पास में ज़रब कलीम है, बांग दरा है, बाल जिब्रील है, अरमगान हिजाज़ है। तो इस सवाल का सही जवाब क्या होगा जल्दी से आप मुझे बता दिए। पिछली क्लास में याद करने का तरीका भी हमने आपको बताया था कि इकबाल के जितनी भी नज़में आपके निसाब में है, उनके किस शेरी मजमे में शामिल, उसको आसानी के साथ में आप याद कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा, तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ज़रब कलीम, यानी नज़्म शुआए उम्मीद इकबाल के किस शेरी मजमे में शामिल हैं, तो आपका जवाब हो जाएगा ज़रब कलीम, याद रखिएगा। इसके अलावा जो नज़में वो सभी जो है बाल जिब्रील से माखूज़ है, याद रखेंगे सीधा सीधा, चाहे वो लाल सहराई हो, लिन खुदा के हुजूर में हो, ज़ौक़ व शौक़ हो, वो सभी जो हैं बाल जिब्रील से माखूज़ आसानी से याद कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, दर्ज ज़ैल नाक़िदीन को ज़मानी एतबार से कैसे लिखा जाएगा? दर्ज ज़ैल नाक़िदीन को ज़मानी एतबार से कैसे लिखा जाएगा? तो इस क्वेश्चन का जवाब आप सब मुझे पहले बताएंगे। चारों ही ज़ुमरों को रीड कर लीजिए, फिर आप मुझे बताएं इनमें से कौन सी तरतीब है जो कि दुरुस्त है। I hope सब लोगों ने क्वेश्चन को अच्छे से रीड कर लिया होगा और सही जवाब तक I think आपकी रिसाई भी हो चुकी होगी। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा पहला, यानी पहले मोहम्मद हुसैन आज़ाद, उसके बाद इमदाद इमाम असर, वज़ीर आगा और उसके बाद में शकीलुर रहमान। तो नोट कर लीजिएगा, मोहम्मद हुसैन आज़ाद की पैदाइश हुई है 1830 ईस्वी में आपकी पैदाइश हुई है और 1910 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है। इमदाद इमाम असर के बारे में नोट कर लेते हैं, आपकी पैदाइश कब हुई तो नोट कीजिएगा 1849 ईस्वी में आपकी पैदाइश हुई है और 1934 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है। अब हम बात कर लेते हैं वज़ीर आगा के बारे में। तो वज़ीर आगा की पैदाइश हुई 1922 ईस्वी में, नोट कर लीजिएगा, सभी को ध्यान से सुनना आपको ज़रूर है। और 2010 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है, क्योंकि जितना ज़्यादा आप सुनेंगे प्रैक्टिस करेंगे उतनी ही चीज़ें आपको क्लियर होंगी। अब हम बात कर लेते हैं शकीलुर रहमान के बारे में। तो याद रखिएगा शकीलुर रहमान की पैदाइश हुई 1931 ईस्वी में, 1931 ईस्वी में और 2016 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है। धीरे धीरे मैक्सिमम चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, हाइको कितने मिसरों और सालिमों पर मुश्तमिल होती है? पहला ऑप्शन आपके पास में तीन, सत्रह, चार मिसरे, पंद्रह, आठ मिसरे, बारह साल में, सात मिसरे, चौदह। तो आप मुझे बता दीजिएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा पहला, यानी तीन मिसरों और सत्रह सालिमों सत्रह अरकान पर यह मुश्तमिल होती है। हाइको याद रखेंगे एक जापानी सिन्फ है, हाइको याद रखेंगे एक जापानी सिन्फ सुखन है, इसको जरूर याद रखिएगा। चलिए हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। समंदर दूर है किसका अफसानवी मजमुआ है? समंदर दूर है किसका अफसानवी मजमुआ है? आपके पास में सादत हसन मंटू हैं, कृष्णचंद्र हैं, ख्वाजा अहमद अब्बास हैं, गयास अहमद गद्दी हैं। तो आप मुझे बता दीजिएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा दूसरा, यानी कृष्णचंद्र। कृष्णचंद्र बहुत इंपॉर्टेंट है। आप मुझे बताएंगे आपकी पैदाइश कब हुई है और साथ साथ में आपका इंतकाल कब हुआ है। दूसरा क्वेश्चन, आपके पहले नॉवल का नाम क्या है, आपके पहले अफसानी मजमुए का नाम क्या है? इन दोनों ही क्वेश्चन के जवाब जल्दी से आप मुझे बता दीजिए। तो नोट कीजिएगा, आपकी पैदाइश 1914 ईस्वी गोजरावाला पंजाब में और 1977 ईस्वी मुंबई में आपका इंतकाल हुआ है।
आपके पहले नावल का नाम क्या है? पीछे हमने बताया भी है शिकस्त। आपके पहले अफसानी मजमे का नाम क्या है, इसे भी नोट कर लीजिएगा, तिलिस्म ख्याल जो है आपका पहला अफसानी मजमुआ है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। दर्ज़िल नाक़िदीन को उनके ज़माने के एतबार से हाल से माजी की तरफ बढ़ते हुए कौन सी तरतीब सही है? चारों ही बहुत इंपॉर्टेंट ज़ुमरे दिए गए हैं, इन्हें अच्छे से रीड कर लीजिए, फिर आप मुझे बताएं इनमें से कौन सी तरतीब जो कि दुरुस्त है। I hope सब लोगों ने क्वेश्चन को अच्छे से रीड कर लिया होगा और सही जवाब तक आपकी रिसाई हो चुकी होगी। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा पहला, यानी शमसुर रहमान फारूकी, मोहम्मद हसन, शबीहुल हसन, एहतशाम हुसैन। तो सबसे पहले आप नोट कीजिएगा शमसुर रहमान फारूकी की पैदाइश 1935 ईस्वी में हुई है, नोट कीजिएगा, और 2020 में आपका इंतकाल हुआ है, इसे नोट कर लेंगे। अब आप नोट कीजिएगा मोहम्मद हसन के बारे में, तो मोहम्मद हसन की पैदाइश हुई 1926 ईस्वी में और 2010 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है, इसे नोट कर लेंगे। अब आप नोट करेंगे शबीहुल हसन के बारे में, 1958 में आपकी पैदाइश हुई है और 2012 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है, इसे याद रखेंगे। अब आप नोट कीजिएगा एहतशाम हुसैन के बारे में, 1912 ईस्वी में, 1912 में पैदाइश है और 1972 में आपका इंतकाल हुआ है। तो हाल से माजी की तरफ कहा गया है, तो यानी 2020, 2010 और इधर 2012 है और 1972 है, ठीक है जी। तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं, हाल से माजी की तरफ कहा गया तो कौन सा जुमरा इसमें हमारा जो है दुरुस्त हो जाएगा। आपको अच्छे से रीड करना होगा, समझना होगा। तो I think इस क्वेश्चन आपको क्लियर हो चुका होगा। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सही तरतीब की निशानदेही कीजिए, यहाँ भी आपसे पूछा जा रहा है। चारों ऑप्शन को अच्छे से रीड कर लीजिए, फिर आप मुझे बताएं इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। I hope सब लोगों ने क्वेश्चन को अच्छे से रीड कर लिया होगा और इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा मैं आपको बता देता हूं। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा जल्दी से आप नोट कर लीजिएगा। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा तीसरा, यानी अशरफ बयाबानी, मोहम्मद कुली कुतुब शाह, मोहम्मद कुतुब, कुतुब शाह और वजही। ये जो जुमरा है ये दुरुस्त जुमरा, ये सही तरतीब है। तो आज की क्लास में जितने भी क्वेश्चन मैंने डिस्कस किए, मैं उम्मीद करता हूँ ये सभी आपके रियल एग्जाम में आपकी बहुत ही मदद करने वाले हैं, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होने वाले हैं। अगर ये क्लास आपको अच्छी लग रही है तो दोस्तों के साथ में आप शेयर भी कीजिए, क्लास को लाइक कीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको उर्दू से रिलेटेड मेरी कोशिश होती है क्वालिटी वीडियोस आपको ज़रूर मिले। तो आज की क्लास में बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।